हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome है आपके अपने चैनल में। तो जी फ्रेश व्लॉग जो है आज से शुरू हो गए हैं। दिन है सोमवार का, तारीख है 12 जून और सुबह का ये टाइम है। और का मैं दो तीन दिन से मैं व्लॉग नहीं डाल रही हूँ तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, दीदी आपका व्लॉग नहीं आ रहा क्यों, क्या हुआ, तबीयत ठीक है क्या? तो जी तबीयत ठीक थी, बस ऐसा ही जो है हिमांक की बुआ है जो वो आई हुई थी तीन तीन चार दिन के लिए, तो बस फिर हम लोग ऐसे ही बातें बातें करते रहे। और जब बातें करने लगती हैं लेडीज़ तो आप समझ सकते हो कि टाइम का पता ही नहीं चलता। और साथ में जब छोटी बच्ची होती है तो सारा टाइम जो है उसी के साथ हमारा जो है वो चला जाता था। और इस वक्त जो है सुबह सात बजे मेरी हाउस हेल्पर जो है वो आ जाती है और मैं सुबह घूम रही थी उस टाइम तक चाय पानी वगैरह, मतलब छः बजे अपना उठ गई थी मैं। और छः बजे मैं सच बताऊँ बहुत दिनों के बाद मैं छः बजे उठी हूँ। इकतीस मई को मैंने जो है वो अपना ऑपरेशन करवाया था, उसके बाद से जो है बारह तेरह दिन के बाद जो है मैं आज इतना जल्दी उठी हूँ। नहीं तो कभी सात बजे, कभी आठ बजे, कभी नौ बजे ऐसे जो है वो सोकर मैं उठ रही थी। और अभी जो है रेगुलर रूटीन पर धीरे धीरे आने की जो है मैं कोशिश कर रही हूँ। ज़्यादा भाग दौड़ तो मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि ऑपरेशन के तीन चार दिन के बाद ही हल्का फुल्का मैंने घूमना शुरू कर दिया था, क्योंकि जितने भी बड़े बुज़ुर्ग हैं वो कहते हैं कि थोड़ा बहुत जो है घूमना फिरना चाहिए ताकि जो आपका आपकी बॉडी है उसमें जो है करड़ जो होती है ना वो बनी रहे। तो इसीलिए जो है मैंने हल्का फुल्का घूमना शुरू कर दिया था। और आज से जो है ऑफिशियली मैं हल्का फुल्का काम करना जो है वो शुरू कर रही हूँ तेरह दिन के बाद। और मेरी हालत आप देख सकते हो और मेरे घर की हालत भी आप देख सकते हो। तो सबसे पहले जगह जगह जो भी कूड़ा कचरा मुझे लग रहा था ना कि ये वेस्टेज चीज़ यहाँ पड़ी है, तो उस चीज़ को मैंने सबसे पहले हटाया है घर में। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, चाहे हमारे बड़े बुज़ुर्गों से, आपके घर में अगर कोई बड़ा बुज़ुर्ग है, दादी है, नानी है या आपकी मम्मी है, तो उनसे आप पूछ सकते हैं। घर में कोई चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो आपके घर में घर में बहुत सारी बरकत लेकर आती हैं अगर उन्हें, अगर आप टाइम से कंप्लीट करके रखते हैं, टाइम से सारा काम करके रखते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारा ऐसा बेकार का सामान होता है हम अपने घर में ठूस के रखते हैं कि नहीं ये वो तब काम आ जाएगा, और वो एक साल निकल जाता, दो साल निकल जाता, चार साल निकल जाते, लेकिन वो कभी काम ही नहीं आता। तो पिछले तेरह दिन में ना ऐसा हुआ है कि बहुत सारा सामान जो है, जैसे मैं रखती थी ना, जिस प्रॉपर जगह पे नहीं रखा होता, तो अननेसेसरी सामान मैंने हटा दिया है। और हल्की फुल्की मैंने जो सिर्फ और सिर्फ डस्टिंग करी है, झाड़ू निकल गया है, अभी हो रहे हैं बर्तन साफ़।
मैं तब तक मैंने सोचा हल्की फुल्की डस्टिंग जो है वो कर लेती हूँ, ज़्यादा जो है मेहनत वाला काम अभी नहीं कर रही हूँ, क्योंकि हर किसी ने यही बोला है कि करीबन चालीस दिन तक ज़्यादा मेहनत वाला काम मत करना, तो मैं नहीं कर रही हूँ। और मुझे भी अभी मेरा शरीर भी इतना अलाउ नहीं कर रहा है कि मैं भाग भाग कर काम करूँ या जल्दी जल्दी जो है वो मैं अपने काम फिनिश करूँ। आप मेरी जो है बॉडी लैंग्वेज से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, अभी तो बहुत ही धीरे धीरे मेरे से चला जा रहा है। वैसे मैं ठीक हूँ, दवाइयाँ वगैरह खा रही हूँ, नॉर्मल हूँ, लेकिन वही बात है अभी वो एनर्जी नहीं है जो पहले वाली थी, तो धीरे धीरे जो है वो अपने काम मैं कर रही हूँ। यहाँ पर जो है मेरी हेल्पर कर रही है बर्तन साफ़, और उसके बाद वो लगाएगी पोछा। और उससे पहले मैंने जो अपना काम करना था ना, देखो मैंने क्या किया, मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया, ब्रश किया है और ये बेड की चादर जो है इससे हल्की फुल्की ठीक करी है, कंघल मैंने ले रखा है और थोड़ा सा मैं घूमी हूँ, चार पांच मैंने चक्कर लगाए हैं और अपना फेस वॉश जो है वो किया है। कुछ काम एक नेचुरल नॉर्मल काम जो हम सुबह सुबह करते हैं ना वो मैंने किया, उससे ज़्यादा मैंने कुछ भी नहीं किया। और फिर उसके बाद मैं नहाई हूँ और सुबह उठते ही सबसे पहले अपने जो है बिस्तर वगैरह अच्छे से जो है वो सेट कर देने चाहिए, ताकि जो है घर में अच्छे से जो है एकदम वो रहे ना, पॉजिटिव वाइब्स जो है वो आती रहे, बीमारों वाली फीलिंग जो है वो नहीं आनी चाहिए। उससे क्या होता है मन भी खुश रहता है, आप खुश रहते हो तो आपका परिवार भी जो है वो खुश रहता है। और यहाँ पर मैं अपना जो है स्क्रब कर रही हूँ और तेरह दिन हो गए हैं, अगर मैं सच बताऊँ मैं तेरह दिन से नहाई नहीं हूँ। आज मैं नहाने वाली हूँ, स्टिचेस मेरे जो है वो कट गए हैं। और नहाने से पहले भी जो है मैंने सोचा कि क्योंकि नहाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं ले सकती मैं, बीच में सिर्फ जो क्या होता था कि हाथ पैर धुल दिए जाते थे, गर्म पानी से जो है बॉडी को पोंछ लेते थे और कपड़े चेंज हो जाते थे। ये बीच में हुआ है, लेकिन नहाई नहीं हूँ। आज जो है वो नहाने वाली हूँ मैं। अभी जो है नहा के मैं आ गई हूँ किचन में और मैंने थोड़ा आराम भी कर लिया अपनी दवाई वगैरह लेके। तो कुछ दवाई जो है अभी क्या स्टिचेस के अंदर के जो जख्म है वो भरे नहीं है, तो मुझे बीटाडीन वगैरह लगानी पड़ती है, तो वो लगा के आराम करके और मैं किचन में आ गई हूँ। और अभी मैं जो है फटाफट से जल्दी जल्दी से अपना जो है, सॉरी जल्दी जल्दी से नहीं, धीरे धीरे अपना काम कर रही हूँ और धीरे धीरे जो है रोटियाँ वगैरह मैं सेक लूँगी। तो मैं तो इतने दिनों से ना या तो मैं हरी दाल ही खा रही हूँ या फिर मैं जो है घिया की सब्ज़ी जो है वो खा रही हूँ। तो अभी जो है दाल बनने वाली है, दाल को भिगो कर जो है वो रख दिया गया था और अभी इसमें जो है वो मैं सीटियाँ लगवा दूँगी, तब तक साइड बाय साइड जो है वो रोटियाँ सेक दूँगी। रोटियों का क्या सिस्टम है कि पहले वाला सीन नहीं है अब कि पहले सबको एक एक रोटी मैं गरम देती थी, गरम गरम मैं देती थी, वो वाला सीन नहीं है। अभी मैंने कमर पे हाथ लगाया क्योंकि मेरी कमर जो है वो दुखनी शुरू हो गई थी।
और सच बताऊँ तो फिर जो है मेरे को ये था बस थोड़ी सी रोटियाँ सेकनी है, जल्दी जल्दी से जो है अपना ये काम ख़त्म कर लेते हैं, फिर उसके बाद जो है मैं आराम करूँगी, क्योंकि मेरी बॉडी अभी इतना अलाउ नहीं कर रही है कि मैं ये काम भी कर दूँ, मैं वो काम भी कर दूँ। लेकिन जो है अपने शरीर को थोड़ा सा मतलब मजबूती देने के लिए, कहीं ऐसा ना हो कि मैं एक महीने के बाद मैं उठूँ और पता चले मैं काम करने का मन ही नहीं कर रहा है। तो हल्का फुल्का अपना जो है वो काम कर रही हूँ बिल्कुल। और पूरे घर का जैसे झाड़ू पोछा वगैरह है, दोनों टाइम के बर्तन हैं, वो सारे काम जो है वो मेरी हाउस हेल्पर जो है वो करके जा रही है फ़िलहाल। और यहाँ पर ये देखो, जब तक चीज़ें ऑर्गेनाइज नहीं रहती ना, तो एक जो मम्मी है या एक हाउस वाइफ है, घर की जो गृहिणी होती है, मन नहीं लगता है। तो मेरे बिना ना सारा सामान इधर से उधर जो है उथल पुथल जो है वो हो गया है। और अभी ना धीरे धीरे करके, आज तो नहीं, आज तो मैं खाली सामान ढूंढने में लगी हूँ, कौन सी चीज़ जो है वो कहाँ पर रखी हुई है। मेरे हिसाब से कोई भी चीज़ जैसे मैं रखती थी कुछ भी नहीं फ़िलहाल मुझे मिल रहा है। तो डिब्बे भी आगे पीछे ऐसे ही जो है वो प्रॉपर नहीं है। तो आ, मैंने सबसे पहले जो है वो चाय पत्ती के अपने डिब्बे जो प्रॉपर जगह पे वो भी रखे हैं, ताकि मुझे वो आ, वो मिल जाएं, क्योंकि आज बच्चों के साथ घर पे अकेली मैं हूँ, हस्बैंड भी जो है अभी ड्यूटी पर चले जाएंगे, तो मुझे एटलीस्ट मेरी बेसिक नेसेसिटी की चीज़ें मुझे प्रॉपर जगह पे जो है वो चाहिए। और वैसे भी सामान ऑर्गेनाइज रहता है ना, तो घर में आ, मतलब ये रहता है कि हाँ चीज़ें सही हैं, हमारा टाइम भी, क्या टाइम की बचत होती है, और टाइम की बचत होती रहती है तो सामान सामने रहता है तो पता रहता है कि कौन सा सामान हमारा ख़त्म हो गया है, कौन सा घर पे, इससे पैसे की भी जो है वो बरकत होती है। क्योंकि क्या होता है कि बहुत बार हमें ये रहता स्टॉक में रखते हैं और ध्यान नहीं रहता और हम और भी एक्स्ट्रा सामान रख के रख लेते हैं। इससे क्या होता है कि फिर पैसा जो है नेसेसरी वेस्ट होता है। और क्या होता है कि ऑलरेडी जब घर पर सामान है तो पहले हमें जो है उसको यूज़ करना चाहिए। तो मैंने सबसे पहले वही चीज़ देखी अपने डिब्बे वगैरह। और खाना बनाते ही तुरंत सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है घर में बरकत और खुशी लाने के लिए सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, खाना बनाने के तुरंत बाद, चाहे आप सुबह का बना रहे हो या दोपहर का बना रहे हो या रात का खाना बना रहे हो, खाना बनाने के तुरंत बाद अपनी गैस को और अपने किचन काउंटर टॉप को जो है अच्छे से साफ़ कर देना चाहिए। पहली चीज़ तो उस पर चींटियाँ नहीं आती हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि ये इससे क्या होती है घर में जो है बरकत आती है। बड़े बुज़ुर्ग कहते हैं कि ये सारा काम करने से जो है घर में, पहले तो क्या होता था पुराने ज़माने में आप लोगों ने देखा होगा गैस चूल्हा तो नहीं होता था, बस जो है जो मिट्टी वाला चूल्हा है जो वो होता था, और उसकी खाना बनाते खाना बनाने से पहले भी जब वो मिट्टी से लिपाई होती थी और खाना बनाने के तुरंत बाद भी उसकी जो अंदर की राख है उसको भी निकाल देते थे और तुरंत जो है उसकी लिपाई कर देते थे। कहने का मतलब वही है कि अपने घर में सुख शांति और बरकत करने के लिए इन चीज़ों का भी ध्यान जो है वो प्रॉपर रखना चाहिए। फ़िलहाल मैं ना बर्तन देख रही थी कि कैसे जो है वो बर्तन साफ़ हो रखे हैं, तो आ, मेरा बस वही था कि आ, जो काम हम अपने हाथ से करते हैं ना, वो काम जो है उतने अच्छे से हाउस हेल्पर नहीं कर पाती, क्योंकि उसे दिन में पता नहीं दस घर में जाना होता है या बीस घर में काम करने के लिए जाना होता है। तो कोई नहीं, लेकिन वो फिर भी बिल्कुल ना से तो, तो थोड़ा बहुत अच्छा जो है वो कर रही है, इतना बुरा भी नहीं कर रही है। धीरे धीरे अब मैं उठ गई हूँ तो धीरे धीरे उसको मैं बताती रहूँगी कि ऐसे करना है वैसे करना है, और थोड़ा बहुत जो है मैं भी हल्का फुल्का जो है अभी नज़र रख लूँगी, क्योंकि पहले तो मैं बस बिस्तर पे ही थी, नज़र वज़र रखने का भी कैसा क्या कुछ काम हो रहा है कोई मतलब ही नहीं था, मुझे सामान भी जो है वो नहीं मिल रहा है। अभी जो है मैंने खाना भी खा लिया है और थोड़ा रेस्ट करने के बाद दूध वाले भैया जो है वो आ गए थे, तो दूध भी ले लिया है और दूध को गर्म करके जो है वो रख दिया है। ये कुछ थोड़ा बहुत सामान मंगवाया था मैंने, तो आ, किसी को बोलकर जो है वो मंगवाया था, तो सामान आ गया था। और इस वक्त जो है मेरा टाइम हो गया था चाय और ब्रेड लेने का, तो मैं दो ब्रेड अपने लिए सेकूँगी और थोड़ी सी जो है वो चाय भी जो है अपने लिए बनाऊँगी मैं, क्योंकि ज़्यादा कुछ मैं नहीं खा रही हूँ। सुबह चाय और बिस्किट लेती हूँ और उसके बाद जो है खिचड़ी खा लेती हूँ या फिर हल्की फुल्की एक बिल्कुल एक हल्का फुल्का फुल्का और या तो दाल और या घिया की सब्ज़ी जो है बिल्कुल वो भी ज़ीरे में तड़का लगाते हैं, वो खा लेती हूँ। और उसके बाद दो तीन दो घंटे के बाद मैं एक थोड़ी सी चाय लेती हूँ और दो ब्रेड जो है घी में सिकवा लेती हूँ, वो खाती हूँ। उसके बाद जो फिर मैं पपीता खाती हूँ, फिर शाम की वही चाय बिस्किट हो जाता है। रात को फिर एक कटोरी दाल या फिर एक कटोरी जो है घिया की सब्ज़ी जो है वो खाती हूँ। तो इससे क्या है कि एक तो मेरा वेट लॉस भी हो रहा है फ़िलहाल, और मुझे जो है ये चीज़ें क्या होती हैं कि घिया खाने से ना काफ़ी सारी जो है चीज़ों में जो आपकी पेट की बीमारियाँ या आपके हेल्थ इश्यूज़ कुछ होते हैं, हरी सब्जियाँ जो है वो बहुत अच्छी होती है शरीर के लिए। और वैसे भी इस तरह की चाहे वो नॉर्मल कोई डिलीवरी होती है या फिर इस तरह का कोई ऑपरेशन होता है तो खाना भी जो है वो हल्का फुल्का दिया जाता है, स्टिचेस में चिकनाई वगैरह तो कुछ भी नहीं दी जाती है, तो इसीलिए। और बस अभी अपना जो है चाय बनाऊंगी। बच्चे भी जो है वो सोकर उठ गए हैं, क्योंकि बच्चे जो है इस वक्त टाइम करीबन एक बजे का हो गया है। आज मैं थोड़ा लेने में लेट हो गई हूँ क्योंकि मेरी भी जो है बच्चों के साथ आँख लग गई थी और इतने दिनों से ना बच्चे अपने हिसाब से सारी चीज़ें कर रहे थे ना, तो पता नहीं कितने टाइम तक फ़ोन देखते और टीवी देखते रहते थे, और ना स्कूल का काम हुआ है ना कुछ और, तो अपनी मन मर्ज़ी करने की आदत हो गई है। तो मैंने सुबह उनको जल्दी उठा दिया था और टाइम से उसको मतलब नहा धो के वो लोग खाना वाना खा के उनको जो कि क्या है कितने दिन से लगातार फ़ोन टीवी देख रहे हैं ना, आंखों में बहुत ज़्यादा भारीपन जो है उनके हो गया है और नींद आ रही है लेकिन सोना नहीं चाह रहे हैं बच्चे। तो मैंने उनको खाना वगैरह खिलाया, नहला धुला के उनको जो है वो सुला दिया था। अभी मेरे साथ वो भी जो है वो उठ गए हैं एक बजे, मैंने उनको जो है ग्यारह बजे तक सुला दिया था और एक बजे सवा एक बजे तक जो है वो उठ गए थे। दो घंटे करीबन जो है बच्चे सोए हैं।
एटलीस्ट मेरे मन को तो ये शांति है कि हाँ कि बच्चे जो है थोड़ा बहुत अभी मेरे अकॉर्डिंग मैं उनको मैं ढाल लूँगी। और छुट्टियाँ ऐसी हुई हैं, मेरा ऑपरेशन ऐसा हुआ कि बच्चे भी जो हैं अपने हिसाब से सारी चीज़ें जो वो कर रहे हैं। और बहुत बहुत दिनों के बाद आज मैं रिलैक्स हो गई, क्योंकि जब तक स्टिचेस थे ना मैं आराम से शांति से बैठ भी नहीं पा रही थी। और ये मेरा एक पार्सल आया है अभी, उसके बाद एक पार्सल और आने वाला है। मैं चीज़ें जो है नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी, क्योंकि घर में शादी है तो मैं बाहर तो इतना जा नहीं सकती। एक दिन जाऊंगी, कल जाऊंगी या परसों जाऊंगी, वो भी मांग के पापा के साथ गाड़ी में एक डेढ़ घंटे के लिए अपना जो है काम करवा के मैं फिर जो है वो वापस आ जाऊँगी। आ, क्या कुछ आगे व्लॉग में बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग आने वाले हैं, क्या कुछ करवाने वाली हूँ, क्या कुछ मैं शादी के लिए लाने वाली हूँ। देवर की शादी है तो उसके लिए बहुत कुछ जो है वो होने वाला है। बहुत अच्छी अच्छी रील्स आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि बहुत टाइम के बाद जो ऐसा लग रहा है कि मैं उठी हूँ और मुझे बहुत अजीब सा जो है वो फील हो रहा है। और आज मैं व्लॉग बना रही थी ना, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं कहाँ से क्या शूट करूँ, क्या एडिट करूँ, क्या कुछ करूँ, मुझे कुछ भी जो है वो समझ नहीं आ रहा था। अभी जिस पार्सल की मैंने बात करी, एक पार्सल और आ गया है। और ऑपरेशन के बाद जो है अभी इतने दिनों के बाद मैं आज नीचे उतरी हूँ, तो थोड़ा धीरे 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 ना उतरने में तो भी थोड़ा सा जो है वो टाइम लगता है। और हिमांक मेरे साथ आया पार्सल लेने के लिए। और अभी जो है मैं व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे, और क्या क्या मैंने मंगवाया वो नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगी। व्लॉग डेली आएंगे और अच्छी अच्छी रील्स भी जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आ, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और जो मैंने टिप्स बताई उनको ज़रूर follow करना।